नमस्कार मैं हुआ अभिनाश पांडे और आप देख रहे हैं नीउजवन इलेवे इधार लखी सराय के सुर्य गढ़ा विधायक की मुस्कुले बढ़ती हुने जरा रही हैं आपको बता दे कि उन्होंने एक मारपीट की घटना को अंचाम दिया था जिसके बाद आरोपी ने एक फायार दज कराए थी और फिलाल पोलिस उनकी चानबिन कर रही है गिरफ्तारी के लिए आपको बता दे कि एस दोरान वहां कई नेताओं ने और कई संगठनों ने इसके विरोध में प्रदर्शन किया और सुर्य गढ़ा विधायक की गिरफ्तारी की मांगी और शुखनीये अभी के समय में नितीश कुमार हमारे माने मुख मंत्री जी है और निया के साथ विकास उनका उद्देश है और पुरे बिहार में कोई MLA MP मंत्री हो कोई जो भी अन्याय कर रहा है वो बच नहीं पाता है तो यहां जो अस्थाने विधायक है जो अपने आप को दबन कहते हैं कानून का राज है और बिहार में मुख्यमंत्री निटीश कुमार के राज में कोई भेन जाय खरेगा वह कानून के सिकंजा से और सारण जिले में सरकार के माध्यम से प्रायोजीत योजनाओ को जंजन तक पहुचाने के लिए जदियू के कारिकरताओं ने प मुख्यमंत्री के मध्यम से चलाई जा रही कल्यानकाडी योजनाओ को पंचायत और वाड़ अस्तरों तक ये पहुचाने के लिए ये बैठा की गई है और एक बूत पर जंता दल यूनाइटेड एंडिये गठबंदन का कैसे जीत होगा और पटना के पीर बहुर थाने में कारवाई करते हुए 2007 के एक ड़कैतिक केश में दो आरूपियों को गिरफतार किया है वहीं पलस ने बताया कि गिरफतारी आलम गई स्थाना क्षेतर से हुई है और दोनों आरूपी नाम बदल कर रह रहते हैं जिनकी सूचन अमिले पर त्वरित कारवाई करते हुए दोनों आरूपियों को गिरफतार किया गया और इस ख़बर पर अधिक जानकारी के साथ जूड़ रहा है हमारे समवजाता विकरांत विकरांते क्या कुछ जानकारी है आपके पास दो आरूपियों की गिरफतारी हुई है जी बिलकुल आविनाश मैं बता दो कि ये पटना पीड़बोर थाना का मामला था बिलकुल विकरांत अभी हाल के दिनों में भी ऐसी गिरफतारी हुई थी जो इस डकैती केस से ही जुड़ी थी उसके बाद फिर से आरूपियों की गिरफतारी हुई है क्या अधिकारियों का क्या कुछ कहना इसको लेकर क्या अभी और भी कारवाई की जा रही है क्या अभी और भी चान बीन चल रही है अभी क्या और अपराधी इसमें गिरफ्तार होने बाकी है क्या फिलाल तमाम जरकारियों के लिए विकरांत आपका बहुत बहुत धन्यवाद और गया के अंजना हत्याकांड में पटवा समाज ने पॉलिस की कारियोशायले पर प्रश्ण सीन ने लगाया और साथी साथ S.I.T. गठन करने की मांकी है उन्होंने पॉलिस पर पेड़ित परियोनों को परतारित करने का आरोप लगाया अलांकी जिले के मांपूर परखन्ड के बुनियाद गंज थानकशत के पटवा टोली मुहले की रहने वाली एक अंजना की हत्या की गए थी जिसके बाद पटवा समाज के लोगों ने पॉलिस के विरूध काफी आक प्रोश किया इसको लेकर पटवा समाज के लोगों ने मानपूर दुर्गास्थान पर बैठक की जिसमें पटवा समाज के सैक्डू की संख्या में लोग शामिर हुए पटवा टोली के प्यानी मुहले के रहने वाली नवालिक नड़की हंजना कुमारी के लपता होना और फिर छेद जन्वरी को छट बछट के वफ्ता में लास को मिलना है और उसके बाद उन्हीं के माता पिता को ओनर की लर बता करके हशाने का एक साजीत फ्रचे जाना इसके विरोध में हम लोग बंदी अनिस्चीत कालिंग की इंदर्स्ट्री की बतना किये है यह लगवर 45,000 बुनकर कामगार मजदूर विरोधगार रहेंगे अभी तो बंदी चलेगा एक साल हो गया पढ़ाय छोड़ा हुआ नाइन तक पढ़ाय तो आपसे यह तो नहीं कबुलवाया ना कि पापा ममी ने मारा है यह तो नहीं कबुलवाया ना पुलिस ने यहीं बॉलवाया कि 31 को आई और फिर मारने वाला में भी पापा का हाथ ही है लेकिन जब वो आई ही नहीं 31 को तो ने यह तो आप पतने कि सच क्या है वो बताया ना कि पुलिस को आपने यह बताया कि भाई आपसे एक ओलवा लिया कि पापा ने और उनके दोस्त ने मारा है कोट में आपका व्यान हुआ है ना तो कोट में आपने सभी से नहीं पताया कि पुलिस जवादस्ती किया हम लोगे साथ पटने के विए अपाई स्थाना क्षेत्र के एक तेज रफ्तार ट्रक ने बाइक सवार युवक को ट्रक कर बार दी जिसमें बाइक सवार युवक की वहीं आकरोशित लोगों ने एनेच तीस को जाम किया और प्रदर्शन किया साथी साथ पुर्शासन के खिलाफ जम करना रिवाजी भी की मोगे पर पहुंचे पुलस ने लोगों को शांत कराएं और नवादा में नवालिक से दोशकर्म हत्याकांड मामले में एसपी ने 24 घंटे के अंदर ही हत्याकांड का उद्भेदन करते हुए आरोपी यूवक को गिरफतार कर जेल भेज दिया बतादे आपको कि नौतारिक के सुबह नौ वर्शिये बच्ची का शौपलास्टिक की बोरी में मिला था जिसके हाथ पैर बांधे हुए थे वहीं पॉलिस ने इस पर त्वरित कारवाई करते हुए साइटी गठन किया और उसके बाद आरोपियों की गिरफतारी की गौरत अलभो के एस पी ने प्रिस वारता के दोरान बताया कि एस आइटी टीम में शामिल पॉलिस कर्मियों ने इस कार्य को बहतर सफलता के साथ किया है जिसके लिए उन्हें पुरुष्क्रित किया जाएगा परसो नारदीजन थाना चेत्र में एक लड़की मिसिंग के केस हुआ है फिर उस लड़की का खल सुबह उसी गाह में ही लाश बरामत हुआ है पुलिस ने फिर आज को अपने कब्जा में लिया और एपसल टीम और डास कोड का सायोग सा अनसंदान प्रारम किया है अनसंदान के उपरां ते यह बात हयी कि जो लड़की के साथ जबलादकर की किया गया है और इसको बलादकर के बाद हत्या किया गया यह बिल्कुल ब्लाइंड केस था जिसको उद्वेदन है तो हम लोग सेटी को गटन किये गया इसेटी द्वारा आज इसमें मेरीन अक्यूस्ट है रंजित चोखान उसी गाम के हैं उनको गिरफ्तर किया गया और इनके द्वारा गटना कैसे कारित किया गया पूरी बात पूलीस को बताया भी और इस समंद्ध में आगे भी उम लोगा नसंदान कर रहे हैं और परश्रिम चमफारण के बगहा में दो पक्षों के बीच जमकर मारपिट हुई जिसमें एक महिला को गंभीर चोटे लगी हाला कि चोट के गंभीर चोट लगने के बाद उसे इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया लेकिन इलाज के दौरान महिला की मौत हो गई मामने की जाच कर रही है जानाबाद नगर्थाना क्षोत्र के कचारी और बाजार को जोड़ने वाली पुल से गिरकर एक शात्र की गंभीर रूप से वो जक्मी हो गई और बताया जा रहा है कि छात्र का इलाज जहानाबाद सदर हस्पताल में चल रहा है वहीं छात्र का इलाज चल रहा है और आपको बता दे कि पुल काफी जरजर स्थिती में हुए जिसको रेलिंग भी जिस पर तूट चुकी है और इसको लेकर आए दिन लोग बनाने की मांग करते हैं लेकिन नहीं बनाया जाता है इसको लेकर आवागमन यहाँ पर जो भी लोग करते हैं उनको उनकी जान बहुत ही खत्रे मिरहती है और सूबे में पूर्ण शराब बंदी के बाद चैंदन थाना ध्यक्ष के निर्देश पर पुलस ने बिती राते करवर पार चेक पोस्ट पर चेकिंग के दावरान कार से बारह काटून विदेशी शराब जब्त किया बदा दे आपको कि शराब कारूबारी पुलस को चक्मा देकर भाग रहे थे लेकिन पुलस ने त्वरित कारवाई करते हुए उन्हें पकड़ लिया और टीटी अभ्यार्तियों ने विवकानेंद की बहत्तरवी जयनती पर विहार सरकार का सिक्षन अभ्यार्तियों के साथ सोतेला विवकाने को लेकर टीटी परिक्षा के उपरांत बहाली नहीं करने को लेकर अभ्यार्तियोंने परशासन मुख्याले के समक्ष एक दिवसिय धर्ना परदर्शण किया बता दे आपको कि अब भ्यार्थियों ने यह भी कहा है कि आगामी लोग सभा चुनाओं से ठीक पहले अगर बाहाली नहीं होती है तो विद्यार्थी गण वोट का वहिश्कार करेंगे और धर्ना परदर्शन करेंगे स्कूल में सिक्षक की कमी है वो कमी की पूरा करना है इस्कूल में हमें अस्थन चाहिए यही मंग हम लोग की है भाली करेंगे तीश्क मार लोग सभा चुनाओं से पहले अगर रोजगार नहीं तो भोट नहीं प्रतियोगता परिच्छा पास कर चुके हैं, उस सरकार के विभिन अंगों, मंत्रालेओं, नेताओं के हाँ हम अपनी आवेदन दे चुके हैं, लेकिन किनी के द्वारा ना ही कोई काम किया गया है, ना ही असपस्ट आस्वासन मिला है, हमारी सरकार से मांग है, अगर RTE के तह सिक्षकों की जगा खाली है, तो हमारी बहाली और बिलंब इमाम गज परखंड कारियाले के निकट इंडियन गैस एजनसी गोदाम के करमचारी से रिवॉल्वर की नोग पर अपराधियों ने साढ़े तीन लाख रुपे की चीन कर यहां पर फरार हो गया, बता दे आपको क पुलिस प्रशासन हरकत में आई और आगे की कारिवाई में जूट कई है। में व्याप्त भुर्श्ट अचार का उज्यागर करते हुए पताधिकारियों ने स्वास्त विभाग के उदासिन रवाईये पर बरस्त नजर आए। जाने का रास्ता नहीं है। पुर्व मुख्या कोशलेंद्र यादो की सत्रहुरी पुन्यतिति मनाए गए जिसमें पाली गंच विधान सभा के विधायक बच्चा यादो पुरुसान सद्विजे सिंग यादो सहित कई लोगों ने उन्हें शर्धान चलिति सभी लोग आप लोग जामते हो हैं जवदन आपर इस पाली गंच सिर्धायक है स्वामी विवेका नंद के जन्म दिवस्ट के उपर एक तरीके से पूरे तरीके से पूरे सूबे में कारिकर्म का आयोजन किया गया वहीं स्वामी विवेका नंद के जन्म दिवस्ट को युवा दिवस्ट के रूप में ही मनाया जाता है और इसे लिकर राजधानी के साथ साथ सभी जिलो में कारिकर्म का आयोजन किया गया जहां युवाओं ने बढ़चर्थ का हिच्चा लिया हम आपको ये तीन जगे की तस्वीरे दिखा रहे हैं रोहताज पटना और लखी सराई की जहां पर युवा दिवस मनाया गया स्वामी विवेका नंद की के जन्म दिवस्ट के उपलक्ष में परिजिए विवेकाननन् tur आधर से स्ववाजय गति को प्रेड़ा लेने के जरूरत है आज के दिन हम लोग उनको याद कर रहे हैं उनके व्यक्तित्तो खिर्टित्त पर बाचुथ बैचित कर रहे हैं और साथी साथ अब इस बात पर ही प्रकास डाल रहे कि खास तोर पर एक तबके के द्वारा विवेकानन्द को कबजा करने की एक साजिस्ट चल रही है विवेकानन्द साफ तोर पर इस्तिरियों के स्वतनता की बात करते हैं अन्विश्वास खिलाफ वह बात करते हैं धार्मिक आडंबर पर सिधे सिदे परहार करते हैं और इस प पर हम लोग का एक अबजेक्शन भी है और साफ साफ हम कहना चाहते हैं कि आज दिजस्तर देश के अंदर महावल बनाया जा रहा है और एक अलग तरह के रास्टवाद की बात की जा रही है वह ऐसा रास्टवाद दुग्यका बहुत सीधे तोर पर सभी धर्मों की एकता की बा संग्रटनों ने याद करने का काम किया है। उनके दुआरा बताये गए रास्ते पर आज के यूबापिरी चलते हैं तो अपने परिवार के साथ साथ देश का भी परगति के मार्ग पर ले जा सकते हैं। इन तस्वीरों को देखी कितने मनोरम और कितने रोचक हैं यह जितना मनोरम और रोचक दिखता है यह दिर्श है उतना है दल्चस्प है इसका इतिहास। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर यह कहां का दिर्श है तो हम आपको बताते हैं। दरसल यह रोचास जिले के सोन नदी पर बना इंदरपूरी बहराज है। जिसे उननेश्वी शतापदी के मध्यकाल में अंग्रेजों ने सुतंतता सिनारियों को रोखनी के लिए ततकालिन शहर में बनाया था। हलाकि यह आजादी के बाद इस बहराज को और भी विक्सित किया गया है। तोर पर यह रोता जिले का विराशत है। और इंदरपूरी बराज का निर्माण एनी कट बराज में पानी बालू भरने के बाद किया गया था। 1857 में बीर कुवर सिंग के आजादी की लडाई के बाद बिटिस सरकार ने यह सोचा कि इस आंदोलन को दबाने का एक ही तरीका है कि सभिनों को काम मिले। हमारा यह चेत्र फर्टाइल चेत्र था सहाबाद जिला। और अंग्रेजों ने डेहरी ओन सोन के एनिकट को मूलाधार मान करके यहाँ एनिकट बराज का निर्माण किया और यही से आठो जिलों में सोन नहर परणाली विक्सित किया। विश्वका यह पहला सो नहर प्रणाली है और आज भी यहां लोग रिसर्च करने आते हैं कि आखिर यह अभी तक डेड़ सो वर्सों से कैसे पानी दे रहा है जबकि इन्हों के पास जब इसका निर्माण कार्ज प्रारंब किया था उस वक्त एक समस्य आई थी कि यहां से आर उस समय यहां से पान सौ से ज़्यादा जलपोत इन नहरों में चलते थे और परिवहन का एक साधन भी वहाता है तो सुना आप इस बैराज को आजादी से पहले अंग्रेजु ने बनवाया था और आईए अब इसकी खूबियों को भी जान लीजिए इंद्रपूरी डैम को सोन डैम के नाम से भी जाना जाता है यह डैम विश्रु का चौथा सबसे बड़ा डैम है जिसकी लंबाई 1407 मीटर है वहीं इस बांध में कुल 79 गेट है जो पानी को रोग सकते हैं इस बैराज की क्षमता 14 लाख कुश्यक पानी को संग्रहित करने की इस बैराज है यहां पर हम लोग 14 लाख कुश्यक की छमता है यहां तो यहां पर हम पानी रोग सकते हैं परवाहित इस इस गेट से इस गेट से उनहतर गेट है मेरा यहां भी गेट डाउन में है और के जो कैनाल पत्ना का है उसमें供ार के तैसाधीन चोदा के ठीट है दूग Cum lle at पूर्वी से चार गेट लिए है तो पूर्वी से आपको उधर औरंगाबाद जहान जहानाबाद अरवाल पतना का सिचाई होती है और इस पूल की हमारा जो लंबाई है 1.4 किलोमेटर है बराज की जो लेंध हुआ अऔर व्याय क baptistee के नुधर मेरा Casey 되지 अभी तक तो माल लिया कि इधर हम मैं पच्छमी साइट देशक्ते हैं पानी के ऑसा अच्छ्छ अँठानवेशोबई कके शिटी है पूर्वी केनल में पानी देने का लेकिन अब इधर पहले केनल एक नई केनल तयार हो रही है जिसे पानी की मात्रा मंद्रे बढ़ाया जा सकता है गुमने की जगह है यहाँ लिए पर सोन नदी भाहद के सचीछा वख है यहाँ यहाँ जनल को swampले जग्ता चीछा रगायाँ आप लोगहों क यहाँ है अरो यहाँ जगह इहाँ करूंडा आप लोगों को यहाँए व्रुमने की जगह है एόया इक पूले जगहां यहां कर दे इंद्र की नगरी कहे जाने वाले इंद्रपूरी में डायम होनी के कारण परियटकों को अपनी ओरिय आकरशित करता है यहां डायम को देखने के लिए दूर दराज से परियटक आते हैं और यहां नौका विभार काही आनंद लेते हैं लोग यहां विशेष दिनों पाद पिकनिक मनाने के लिए भी आते हैं अपनी मनोरम छटा के लिए जाने जाने वाला सोन डायम जितना आकरशक दिखता है उतना ही किसानों के लिए भी फायदेमन है यह डायम किसानों के लिए जीवन दायक है क्योंकि यहां से कई जीलों के खेतों में सिचाई के लिए पानी की सप्लाई की जाती है डेरी से रुपेश कुमार की रिपोर्ट न्यूजवन इलेबन तो ऐसी यहीं तमाम बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारी वेबसाइट न्यूजवन इलेबन डॉट कॉम पर लॉगड कर सकते हैं लेंगि फिलाल खबरों में इतना ही बन रहे है न्यूजवन इलेबन के साथ नमस्कार झाल